कहते हैं कि टाटा का लोहा और बाटा का जूता, इसका कोई जोड़ नहीं होता है। ये बात सच है। ये बात सच कैसे हो सकती है, मैं वो एक तस्वीर आपको दिखाने जा रहा हूँ। उस तस्वीर को आप देखेंगे तो यकीन मानेंगे कि आखिर टाटा की ही गाड़ी क्यों लोग सजेस्ट करते हैं और टाटा के लोहे पर इतना कॉन्फिडेंस किसी को क्यों आ जाता है। मैं इस वक्त खड़ा हूं प्रयागराज से मैं निकल रहा हूं और मैं प्रतापगढ़ में एंट्री करने वाला हूं। हाइवे के ठीक बगल में देख रहा हूं कि एक गाड़ी खड़ी है। अब जरा उस गाड़ी को दिखा दीजिए। आप ये देखिए, इस गाड़ी पर इतनी तेज तर्रार टक्कर हुई है कि इस गाड़ी का पूरा जो गेट है वो पिचक गया है। इस गाड़ी में बगल से इतनी तेज किसी वाहन ने टक्कर मारी है कि ये पूरी गाड़ी का जो गेट है वो पिचक तो गया है, लेकिन अंदर बैठे हुए लोग को शायद ही कोई डैमेज हुआ होगा, क्योंकि ना इसकी सीट तक भी कोई भी ऐसा पार्ट नहीं है। यहाँ तक स्टीयरिंग में जो कुछ भी छोटे मोटे पार्ट लगे होते हैं वो भी डैमेज नहीं हुए। जरा इसको करीब से अंदर से दिखाइए कि किस तरीके से अंदर में इंटीरियर में कुछ भी नहीं हुआ है, केवल जो कुछ भी हुआ है सब कुछ इस गेट पर पूरे बाहर आया है। और ऐसा अगर आप सोचिए कि अगर ये शायद टाटा की गाड़ी नहीं होती तो इस गाड़ी का क्या हाल हुआ होता। आप देखेंगे किस तरीके से यहाँ से पूरी गाड़ी टकराई है और यहाँ से टकराते हुए यहाँ तक गई है और ये गेट आप देखेंगे पूरी तरीके से पिचक गया है, लेकिन अंदर कुछ भी नहीं हुआ है। आप देखेंगे सामने से कांच भी टूट गया है, लेकिन कुछ नहीं हुआ है। ये है टाटा का दम। आप समझिए, मैं टाटा का कोई प्रमोशन नहीं कर रहा हूं। टाटा की गाड़ी आप क्यों लें ये मैं दिखाना चाहता हूं। आप देखिए, टाटा का शानदार लोगो है और बिल्कुल नई नवेली गाड़ी है और किसी भारतीय रेल कोई रेल विभाग में था उसकी गाड़ी है। और इतना जबरदस्त भाई साहब टक्कर हुआ, इधर से भी टक्कर हुआ, इधर भी दिखा दीजिए, इधर भी टक्कर हुआ है। हमको लगता है कि गाड़ी कहीं पलट गई थी खाई में और वहां से इसको निकाला गया है। और अंदर आप देखेंगे कुछ भी नहीं हुआ है भाई साहब, कुछ भी नहीं हुआ अंदर में, केवल बाहर गेट पर ही हुआ है और ये थोड़ा सा टायर डैमेज हुआ है। आगे से भी देखेंगे कुछ नहीं हुआ है। तो ये है टाटा, और इसीलिए मैंने भी साहब टाटा ली है। आप देख सकते हैं, इसीलिए मैंने टाटा पर अपना विश्वास जताया है, क्योंकि इसके हालात को देखने के बाद मैं अपने आप में समझ चुका था कि टाटा आखिर क्यों लेना चाहिए। आप ये देखिए, फिर से एक बार दिखाइए, ये tata punch है और देखने में लग रहा कि टॉप मॉडल है। और इस tata punch में दोनों तरफ से इतना जोरदार टक्कर हुआ है किसी वाहन का कि ये पूरा बाहर का जो भाग है वो एकदम पिचक गया, लेकिन जो भार था वो इसी दरवाजे पर ही आके रुक गया। इसीलिए कहते हैं साहब, टाटा के लोहे में दम है, इसीलिए स्वदेशी अपनाइए। टाटा की गाड़ी अगर आप खरीद रहे हैं तो यकीन मानिए कि आपको विश्वास होगा, आपको कॉन्फिडेंस होगा। आप किसी प्लास्टिक के डिब्बे में बैठ के चलेंगे तो साहब ज़िंदगी को हथेली पर रख के चलना पड़ेगा। इसीलिए अगर आप गाड़ी सेलेक्ट कर रहे हैं तो आप टाटा की तरफ जाइएगा। और अगर आप फिर भी नहीं यकीन मानते तो इस गाड़ी के हालात को देखिए।
मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि अंदर में जिस तरीके से पूरा इंटीरियर सुरक्षित है और दोनों तरफ के गेट एकदम चिपके हुए हैं, ये देखकर आपने आप पता चल रहा है कि इस टाटा गाड़ी ने इसमें बैठे हुए लोगों को बचाया है। आप देखिए पीछे से थोड़ा सा दिखा दीजिए, ये tata punch है और बिल्कुल नई गाड़ी थी, लेकिन किसी तरीके से हो सकता है दुर्घटना हो गई है। तो मैं बता रहा था कि टाटा आप क्यों लें, इसलिए आप गाड़ी लेना चाहते हैं तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप टाटा की तरफ जाइएगा, फीचर पे बहुत ज़्यादा मत जाइए, केवल आप लोहे पर इसके जाइएगा। और फिलहाल टाटा भी तो अब ज़बरदस्त ज़बरदस्त गाड़ियां देना शुरू कर दिया है। तो इन तस्वीरों को देखकर आप क्या सोचते हैं, अपनी राय हमें जरूर दीजिएगा। और सबसे फेवरेट गाड़ी आपकी कौन सी है कमेंट करके बताइएगा। और साथ ही साथ लगे हाथ एक तस्वीर और दिखा देता हूँ, ये देखिए योगी बाबा के राज में ये तमाम जो गौवंश हैं खुलेआम इस पूरे हाइवे पर टहल रहे हैं। और साहब इनको भी देखकर कुछ कहना होगा तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिख दीजिएगा।